नमस्कार, अगर आप एक kritagyata ऑनलाइन पोर्टल इस्तेमाल कर रहे हो तो पहली बार इस्तेमाल कर रहे हो तो किस तरह आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, किस तरह प्रोसेस है, मैं आप लोगों को इस वीडियो के द्वारा दिखाने वाला हूँ। तो ध्यान से वीडियो को देखिए और अगर आप लोगों ने इसी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब पहले कीजिए, उसके बाद आप लोग इस वीडियो को देखिए। ओके, तो पहले आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर पे पोर्टल पोर्टल ओपन कीजिए, यानी pension sanction and payment tracking system, जो online pension system किया जा रहा है। ओके, तो online pension system के लिए kritagyata portal ऑप्शन आप यानी पोर्टल आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर पे कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिएगा। ब्राउजर ओपन होने के बाद यहाँ पे आप टाइप कीजिएगा kritagyata portal, अदरवाइज आप टाइप कर सकते हो kritagyata W W dot kritagyata dot Assam dot gov dot I N. इस पर इस लिंक पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपके सामने ऑफिशियल वेब पेज ओपन होगा, जो पेज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह ऑफिशियल वेब पेज ओपन होगा, जहां से आप online pension system काम कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन किस तरह किया जाता है इसका भी प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ऑफलाइन भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कौन कौन कर सकता है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, इसका प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा यूजर आईडी एंड पासवर्ड के लिए। तो रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पे तो रजिस्ट्रेशन बटन दिए गए हैं, रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर, कर सकते हो। अगर आपका registration ID, user ID and password आपको है तो आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करके लॉगिन कर सकते हो। तो पहले मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ रजिस्ट्रेशन किस तरह किया जाता है। इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन बटन दिए गए हैं। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है। उसके बाद print upload and registration form, यानी रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप होने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म अपलोड प्रिंट करना पड़ेगा, उसके बाद सिग्नेचर करना पड़ेगा, उसके बाद अपलोड करना पड़ेगा। इसका प्रोसेस, इसका सिस्टम यहाँ पे यानी इसका ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। तो रजिस्ट्रेशन मैनुअली यहाँ पे दिया गया है। मैनुअली आप, आप फॉर्म डाउनलोड करके रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हो। ओके, तो ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म बटन देके उस बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो ओनली फॉर, मैं आप लोगों को क्लियर दिखा रहा हूँ, only for head of the office and a DDO, only for online registration options दिए गए हैं। इन दो इन लोगों को ऑनलाइन ऑप्शंस दिए गए हैं। इन लोग online options sorry online registration form fill up कर सकते हैं, registration user ID and password प्राप्त कर सकते हैं मोबाइल के द्वारा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ये फॉर्म आप ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पे डाउनलोड रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पे दिए गए हैं। लेकिन हु कैन रजिस्टर ऑनलाइन, कौन रजिस्टर ऑनलाइन रजिस्टर कर सकता हो? मैं पहले बोल दिया आप लोगों को H O O and D D O online registration form fill up कर सकता है। देखिए यहाँ पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हो, जान सकते हो। देखिए हु कैन रजिस्टर ऑनलाइन, यहाँ पे drawing and disbursing officers and head of office and they are dealing hand, इन लोग online registration form fill up कर सकता है। ओके, तो आप सिंपली रजिस्ट्रेशन फॉर्म बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको टाइटल देना पड़ेगा, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम है तो मिडिल नेम दीजिए, उसमें सर नेम दीजिए, डेट ऑफ बर्थ आपको देना पड़ेगा, उसके बाद रिटायरमेंट, डेट ऑफ रिटायरमेंट आपका देना पड़ेगा। Okay, H O O and D D O, इन दोनों के बीच यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म मैं दिखा रहा हूँ। गवर्नमेंट सर्वेंट या स्टेट गवर्नमेंट सर्वेंट, यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे दे रहा है, दिया जा रहा है state government of Assam. Okay, इसके बाद आपको डिपार्टमेंट आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे बहुत सारे डिपार्टमेंट दिए गए। अगर आप पुलिस डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हो या पुलिस डिपार्टमेंट पे हो तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो आ, पुलिस रहेगा, आ, यहाँ पे देखिए, हाँ police, Assam police under home department. अगर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट में तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो एजुकेशन डिपार्टमेंट, यहाँ पे देखिए education school department, education higher department यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, उसके बाद यहाँ पे आपको अटैच ऑफिस सबऑर्डिनेट आपको सिलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिक यहाँ पे शो कर सकता है, लेकिन फिर भी आपको जो आप यहाँ पे चेक कर लेना, यानी आपका जो ट्रेजरी ऑफिस का जो कोड है यहाँ पे आपको देना पड़ता है। यहाँ पे यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे आसाम पुलिस दिया है तो आसाम पुलिस है कमांडेंट ऑफ एट एपीबीएन या superintendent of police, commandant of battalion, कौन सा कमांडेंट के अंडर में हो आपका यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि फोर एपीटीएफ हॉल दिया जा रहा है तो यहाँ पे इनका ट्रेजरी का कोड यहाँ पे दिया गया है। ओके, तो आप कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, जैसे कि मैं यह सिलेक्ट कर रहा हूँ दरगाह पुलिस और डीआईजी ऑफ पुलिस ऐसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो डिवीजन ऑफिस ये इसको आपको सिलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं। डेजिग्नेशन सिलेक्ट कीजिए तो डेजिग्नेशन असिस्टेंट कमांडेंट या असिस्टेंट कमांडेंट या कमांडेंट या senior officer, senior superintendent, senior officers हैं सिलेक्ट कर सकते हो। तो फंक्शन एंड डेजिग्नेशन आप सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे एच ओ या डी डी ओ हो या डीलिंग हैंड ओ टू और डी डी ओ हो तो आप सिलेक्ट कर लेना। जैसे कि मैं हेड ऑफ ऑफिस सिलेक्ट कर रहा हूँ, सीनियर अकाउंटेंट। ओके, उसके बाद डी डी ओ कोड और ऑटोमेटिक यहाँ पे शो करता है। देखिए जब मैंने यहाँ पे ये सिलेक्ट किया था ऑटोमेटिक यानी डी डी ओ कोड ऑलरेडी आ चुका है। यहाँ पे A G and D O P code आपको सिलेक्ट करना पड़ता है। अकाउंटेंट जनरल हो या director of pension of director of pension हो, अकाउंटेंट जनरल हो या डायरेक्टर ऑफ पेंशन हो, आपको खुद को पता चलेगा अकाउंटेंट जनरल। ओके, उसके बाद यहाँ पे आपको ऑफिशियल ईमेल एड्रेस आपको फिलअप करना पड़ेगा, ऑफिशियल ईमेल एड्रेस आपको देना पड़ेगा यहाँ पे। ओके, इसके बाद यहाँ पे आपका काउंटी सेलेक्ट कीजिए, स्टेट सेलेक्ट कीजिए, district and city and phone number आपको देना है, यानी लैंडलाइन नंबर आपको यहाँ पे देना जरूरी है व्यूअर्स। जहाँ पे आप रहते हो उसका लैंडलाइन नंबर का जो कोड है यहाँ पे एस टी डी कोड दीजिए, उसका बाद लैंडलाइन नंबर आपको देना पड़ेगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ, मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा एंड यहाँ पे ईमेल आईडी इस्तेमाल कीजिएगा, अपना खुद का ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप कीजिएगा। ओके, इस मोबाइल नंबर पे आपका एसएमएस सेंड होगा, ईमेल आईडी पे भी और एसएमएस सेंड किया जाएगा। ओके, वेरिफिकेशन कोड भी सेंड किया जाता है, ध्यान रखना। ये जो सिक्योरिटी कोड यहाँ पे यहाँ पे आप टाइप कीजिए। इसके बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए।
इसके बाद अपना मोबाइल पे एक S M S O T P O T P verification code आपको मोबाइल पे सेंड किया जाएगा एंड ईमेल आईडी पे भी सेंड किया जाएगा। वही O T P and email ID आपको देना पड़ेगा। इसके बाद यानी ये जो फॉर्म सबमिट होने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन से आएगा, यहाँ पे ओ टी पी, वही ओ टी पी आपको देना पड़ेगा जो mobile number and email ID पे सेंड किया जाएगा। ओ टी पी देने के बाद आपका मोबाइल पे इस तरह एक मैसेज शो करेगा, जैसे कि dear dear sir madam welcome to Kritagyata, your login ID ये रहेगा। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन आईडी पैन कार्ड लिखा रहा है एंड लॉगिन आईडी यहाँ पे ऑलरेडी दिया जाएगा। And initial password is date of birth यहाँ पे दिया, लेकिन आपका मोबाइल पे already password and user ID दिया जाएगा। सॉरी, उससे पहले आपको uh, मैं एक बताना भूल गया था व्यूअर्स, जब भी आपने ओ टी पी सेंड करेंगे उसके बाद आपके सामने एक एक्नॉलेजमेंट पेज जनरेट होगा। एक्नॉलेजमेंट पेज जनरेट होने के बाद आप उस एक्नॉलेजमेंट पेज पे आपका सिग्नेचर चाहिए। ओके, सिग्नेचर होने के बाद उसके बाद अपना हेड ऑफ द कमांडेंट यानी हेड ऑफ डिपार्टमेंट जो है डी डी ओ, उनका भी सिग्नेचर यहाँ पे सील एंड सिग्नेचर चाहिए। उसके बाद ये ये फॉर्म सील एंड सिग्नेचर करने के बाद ये फॉर्म को आपको स्कैन करना पड़ेगा। किसी प्रिंटर से आपको स्कैन कीजिए। स्कैन होने के बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन बटन दोबारा ये पेज ओपन कीजिएगा। रजिस्ट्रेशन बटन यहाँ पे शो करेगा, print and upload registration form यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना रेफरेंस नंबर जो अपना फॉर्म जो पेज जनरेट हुआ था उसमें एक रेफरेंस नंबर रहता है, वही रेफरेंस नंबर यहाँ पे दीजिए, उसका सिक्योरिटी कोड यहाँ पे दीजिए। देने के बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद आपके सामने एक ऑप्शन आएगा अपलोड अपना डॉक्यूमेंट, मतलब अपना जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। उसी वक्त अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म अपलोड कीजिएगा। अपलोड होने के बाद कुछ समय के बाद आपका मोबाइल पे एसएमएस आएगा, अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड अपना मोबाइल पे आ जाएगा। ओके, यूज़र एंड पासवर्ड आने के बाद यहाँ पे आपको यूज़र आईडी, आपको लॉगिन आईडी आपको देना पड़ेगा। उसके बाद सिक्योरिटी कोड यहाँ पे दीजिए। देने के बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करके उसके बाद आपको पासवर्ड ऑप्शन आएगा। पासवर्ड ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना अपना kritagyata portal आप लॉगिन कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस आप वन बाय वन कर सकते हो। नेक्स्ट प्रोसेस किस तरह आप आपका डॉक्यूमेंट अपना डॉक्यूमेंट किस तरह अपलोड कर सकते हो, किस तरह retire form form fill up कर सकते हो, रिटायर्ड डिटेल्स किस तरह फिलअप कर सकते हो, किस तरह आप ऐड कर सकते हो पेंशनियर, उसके बाद किस तरह पैन कार्ड आप ऐड कर सकते हो, किस तरह आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हो, सारा प्रोसेस मैं दूसरे वीडियो पे आप लोगों को दिखाया है, आप लोग जरूर देख लेना। वन बाई वन मैंने दिखाया है कौन सा कौन सा ऑप्शन पहले आपको चुनना पड़ेगा, उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन किस तरह चुनना पड़ेगा, आप सब पूरा डिटेल्स मैंने दूसरे वीडियो पर दिखाया है, आप लोग जरूर देख लेना वो वाला वीडियो। इस वीडियो को यहाँ तक मैंने कंप्लीट किया है, नेक्स्ट वीडियो आप लोग जरूर देख लेना। kritagyata portal पे किस तरह पेंशन का काम किया जाता है, इसका प्रोसेस मैंने दूसरे वीडियो दिखाया है। ओके, इसके रिगार्ड और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हो। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स, thank you, जय हिंद।